आओ दोस्तों, आज करेंगे class 10th की सबसे लंबी पोएम का सफाया। पोएम का नाम है thetale of custartthedragon। Tale का मतलब होता है स्टोरी, और एक dragon के बारे में है ये स्टोरी जिसका नाम है, dragon का नाम है custard. ये स्टोरी है एक पोएम। इस पोएम को पढ़ेंगे line by line, word by word, पूरी पोएम समझेंगे और फिर इसमें है काफी सारे poetic devices जैसे कि ऑक्सीमोरॉन, मेटाफर, सिमिली, वो सबको भी हम डिटेल में देखेंगे। और उसके बाद तुम्हें डिस्क्रिप्शन में जाना है जहां एक पीडीएफ है जिसमें है सारे के सारे एक्सट्रैक्ट बेस्ड, प्रीवियस ईयर और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। यार इस पोएम में एक बच्ची है, उसके साथ कुछ पेट्स रहते हैं उसके, और एक रेड कलर की वैगन यानी कि रेड कलर की एक गाड़ी भी है उसके पास। और ये सब कुछ समझाया जाएगा स्टोरी में कि कैसे एक पायरेट आ जाता है, फिर कैसे ये सारी सिचुएशन ये लोग मिलकर फेस करते हैं। स्टार्ट करते हैं। Belinda lived in a little white house. Belinda वही छोटी सी बच्ची का नाम है जो कहाँ रहती है, एक छोटे से व्हाइट हाउस में रहती है, with a little black kitten and a little grey mouse. एक छोटे से ब्लैक किटन के साथ यानी कि काले कलर के बिल्ली के बच्चे के साथ और ग्रे कलर के चूहे के साथ, grey mouse, and a little yellow dog and a little red wagon. Little yellow dog यानी कि छोटे से येलो कलर के कुत्ते के साथ और छोटी सी लाल कलर की गाड़ी के साथ। वैगन का मतलब गाड़ी, cart. And a realio trulio little pet dragon. Realio trulio इसका मतलब, रिलियो ट्रूलियो का मतलब है रियल और ट्रू, यानी कि असली और सच्चा लिटिल पेट dragon, छोटा सा पालतू dragon. अब भाई पोएम है, इसे इमेजिन कर लो कि उसके पास एक छोटा सा पेट dragon भी है। फिर आगे, now the name of the little. अब यहां पर अगले स्टैंजा में अब इन सबका नाम बताया जा रहा है। तो देखो स्टैंजा में नाम क्या है। सबसे पहले जो लिटिल ब्लैक किटन है यानी कि बिल्ली का बच्चा है काला कलर का, उसका नाम रहता है इंक। यार इंक भी थोड़ा सा डार्क होती है तो वैसे याद कर लेना। ब्लैक किटन का नाम इंक, और ग्रे माउस जो है उसका नाम ब्लिंक। इसको तुम ऐसे याद कर सकते हो, जो चूहे होते हैं वो आंखें अपनी ब्लिंक करते रहते हैं, झपकाते रहते हैं, तो उसका नाम क्या है, ब्लिंक। और जो येलो कलर का लिटिल डॉग है, and the little yellow dog was sharp as mustard. उस, इस लाइन का मतलब है कि वो जो येलो डॉग था वो बिल्कुल शार्प था मस्टर्ड की तरीके। मस्टर्ड यानी कि सरसों, जिसका तेल तुम लगाते हो ना, वो सरसों बिल्कुल वैसा येलो कलर का शार्प कलर था डॉग का भी, और इसीलिए डॉग का नाम भी पड़ गया था mustard. But the dragon was a coward. अब जो dragon था वो कॉवर्ड था। कॉवर्ड का मतलब होता है डरपोक होना। And she called him custard, और उसका नाम क्या था, custard. custard नाम कैसे याद रखोगे, ऐसे याद रखना कि dragon जो था वो कॉवर्ड था, सी से कॉवर्ड, सी से custard. ये चारों के नाम मिल गए तुम्हें। अब आगे, Custard the dragon had big sharp teeth. अब यहाँ पर dragon के बारे में बात हो रही है कि कैसा वो दिखता था। जो वो custard था, वो dragon, उसके पास बिग शार्प टीथ थे and spikes on top of him. Spikes का मतलब जो उसके ऊपर पीठ की साइड पे कांटे जैसे स्पाइक्स निकले हुए थे एंड स्केल्स अंडरनीथ। तो इसका मतलब है देखो, पीठ के ऊपर स्पाइक्स थे यानी कि कांटे जैसे थे और स्केल्स अंडरनीथ, तो इधर पेट साइड आगे के साइड क्या था, स्केल्स था, जैसे मछलियों के स्केल्स होता है ना, छोटा छोटा सा पैटर्न, वो पैटर्न को हम स्केल्स बोलते हैं। Mouth like a fireplace, chimney for a nose. अब समझाया गया है कि उसका जो मुंह था उस dragon का, वो बिल्कुल फायर प्लेस के तरह था, यानी कि जो जलने वाली जगह होती है जिसमें आग जलती है उसे बोलते हैं फायर प्लेस, जिसमें आग जला के हम आग तापते भी हैं ठंडियों में, उसे ही बोलते हैं फायर प्लेस। और dragon का मुंह हमें फायर प्लेस की तरह हर कार्टून हर मूवीज में दिखाया जाता है कि उनके मुंह से आग निकलती है, वही लिखा है mouth like a fireplace, chimney for a nose. अब जहां पर भी फायर प्लेस होती है, जहां पर हम आग तापते हैं या फिर जहां पर हम आग जलाते हैं, तो उसके ऊपर एक चिमनी होती है धुआं निकलने के लिए। तो यहाँ पे वो dragon की नाक को चिमनी से कंपेयर कर दिया गया है। And realio trulio daggers on his toes. Realio trulio का मतलब असली और सच्चा, डैगर्स का मतलब खंजर यानी कि नुकीले हथियार, ऑन his toes यानी कि उसकी पैर की उंगलियों पे काफी नुकीले हथियार थे जो एक्चुअली उसके नेल्स थे dragon के। Then आगे Belinda was as brave as barrel full of bears. अब वो छोटी बच्ची की बात हो रही है कि वो इतनी ज्यादा बहादुर थी जैसे barrel full of bears, bear यानी कि भालू, जो किसका सिंबल है, बहादुरी का, और बैरल एक कंटेनर, जैसे कि एक कंटेनर जिसमें खूब ढेर सारे बियर्स हों, वो इतनी ज्यादा बहादुर थी। And Ink and Blink chased lions down the stairs. Ink और ब्लिंक यानी कि इंक कौन था, इंक था वो बिल्ली का बच्चा और ब्लिंक वो माउस, वो चूहा। अब ये दोनों इतने बहादुर थे कि वो लायंस को भी चेस कर लेते थे, चेस यानी कि दौड़ा लेते थे डाउन the stair, सीढ़ियों से नीचे। Mustard was as brave as a tiger in a rage. Mustard वो येलो कुत्ता, वो इतना बहादुर था जैसे टाइगर इन अ रेज, जैसे कि एक टाइगर रेज में हो, रेज मतलब गुस्सा, एंगर, एंगर में हो। But Custard cried for a nice safe cage. But जो custard था, जो dragon था, वो हमेशा रोता रहता था किस चीज के लिए, एक नाइस सेफ केज के लिए। उसे एक सेफ केज चाहिए था अपने अराउंड कि वो एक केज में रह सके आराम से।
गया रे क्या गुंडा बनेगा रे तू?
Belinda tickled him, she tickled him unmerciful. Belinda उसे गुदगुदी लगाती थी। अनमर्सीफुल का मतलब कि बिल्कुल दया के साथ नहीं, बिल्कुल निर्दयी होके उसको गुदगुदी लगाती थी, परेशान करती थी। और इंक, ब्लिंक एंड मस्टर्ड, और ये तीनों they rudely called him Percival. अब ये रूडली यानी कि गुस्से में चिढ़ा के उसे बोलते थे क्या, पर्सिवल। पर्सिवल कौन था? अब यहाँ पर एक और स्टोरी को लिंक कर दिया गया है। पर्सिवल एक वॉरियर था जो बड़ा बहादुर था, बट एक बार ऐसी कुछ सिचुएशन आ गई कि वो वॉर पे जाने से डर गया था, इसीलिए उसको उस आदमी से, उस वॉरियर से कंपेयर किया जा रहा है जिसका नाम क्या था, पर्सिवल। तो इसे भी ये लोग पर्सिवल बुलाकर चिढ़ाते थे। They all sat laughing in the little red wagon. अब ये सारे के सारे dragon नहीं, बाकी सारे बैठ जाते थे छोटी सी रेड वैगन में और इसे चिढ़ाते थे, इस पर हंसते थे। They all sat laughing in the little red wagon.
At the realio trulio cowardly dragon. Realio trulio यानी कि असली सच्चा, कॉवर्डली यानी कि डरपोक सा dragon. Belinda giggled till she shook the house. Belinda इतना हंसती थी, गिगल्ड का मतलब हंसना, इतना ज्यादा हंसती थी टिल तब तक जब तक वो पूरा घर ना हिला दे हंस हंस के। And Blink said wheek which is giggling for a mouse. और ब्लिंड जो ब्लिंक था वो चूहा, वो वीक ऐसा कहता था जिसे which is giggling for a mouse, यानी कि जब माउस हंसते हैं तो ऐसा साउंड निकालते हैं। Ink and Mustard rudely asked his age. Ink और मस्टर्ड उसकी एज पूछते थे। When Custard cried for a nice safe cage, यानी कि जब जब custard वो dragon रोता था एक नाइस सेफ केज के लिए, तब तब इंक यानी कि वो किटन, वो बिल्ली का बच्चा, और मस्टर्ड वो कुत्ता, वो दोनों से क्या पूछते थे रूडली उसकी एज, कि अरे तुम्हारी उम्र क्या है, इतने छोटे से हो कि तुम एक केज के लिए रो रहे हो। वो उसे चिढ़ाते थे इस तरह से। आगे suddenly suddenly there heard a nasty sound. Nasty का मतलब बैड, डरावना, भयानक। एंड मस्टर्ड ग्रोल्ड। मस्टर्ड कौन था याद रखना यार, मस्टर्ड येलो येलो डॉग। हाँ, मस्टर्ड ग्रोल्ड, ग्रोल्ड का मतलब होता है गुर्राना। अब जैसे जो कुत्ते होते हैं वो डर में कैसे गुर्राते हैं, बाहर कभी सुनसान इलाके में सुनो तो वही होता है Mustard growled. And they all looked around, और सबके सब इधर उधर देखने लगे कि ये आवाज़ कहाँ से आई है। वो जो कौन सी साउंड आई थी, नेस्टी साउंड, एक बुरी सी साउंड। म्यू क्राइड इंक, म्यूच करके कौन क्राई करता है, इंक। जो किटन होते हैं बिल्लियां वैसे बोलती हैं। और ऊ क्राइड बिलिंडा, बिलिंडा एक इंसान है, लड़की है, तो वो ऊ ही करेगी अगर कोई डरावनी सिचुएशन होगी। For there was a pirate. Pirate को हम सब जानते हैं यार, एक आंख फूटी वाले अंकल, अरे जो एक आंख पे कैप पहन के घूमते हैं उन्हें पायरेट बोलते हैं। तो pirate climbing in the window, window यहाँ पर विंडो है। अब ऐसा इसलिए यूज किया गया विंडो को, विंडा इसलिए लिख दिया गया है कि वो ऊपर वाली लाइन बेलिंडा से राइम कर जाए। ये सब कलाबाजी यार पोएट्स करते रहते हैं। पोएट कौन है फिलहाल? Ogden Nash. Pistol in his left hand, pistol in his right. अब इस स्टैंजा में बताया जा रहा है कि वो जो पायरेट घुसा है, कहाँ से घुसा है, क्लाइंब किया है विंडो से, विंडो से कूद के आया है, उसकी हालात कैसे हैं। पिस्टल उसके लेफ्ट हैंड में है, पिस्टल उसके राइट हैंड में है। आहा। And he held in his teeth a cutlass bright, और उसके दांत में कटलस ब्राइट है। कटलस क्या होता है? एक स्वॉर्ड, एक चाकू। ब्राइट क्यों? क्योंकि वो चमक रही है बिल्कुल चाकू। हिज बियर्ड वॉज ब्लैक, उसकी दाढ़ी ब्लैक है। And one leg was wood, और एक पैर उसका लकड़ी का है। It was clear that the pirate meant no good. अब उसके हालात देख के ये बिल्कुल क्लियर था कि पायरेट कुछ भी अच्छा करने यहाँ पर नहीं आया था। पायरेट मेंट नो गुड। तो अब सिचुएशन ऐसी है कि एक पायरेट जो बिल्कुल कुछ अच्छा करने नहीं आया वो घुस चुका है। और अब हम देखेंगे अगले स्टैंजा में इन बाकी के जो मेंबर्स हैं इनका रिएक्शन। तो सबसे पहले बेलिंडा पेल्ड, इसका मतलब होता है एंशियस जाना, डर जाना। Belinda paled and she cried help help, और वो चिल्लाने लग जाती है हेल्प हेल्प करके। But Mustard fled with a terrified help.
मस्टर्ड जो था, वो येलो वाला डॉग, वो फ्लेड, फ्लेड यानी कि भाग जाना, वो भाग जाता है, स्किप कर जाता है वहां से with a terrified yelp. Yelp का मतलब स्क्रीम और टेरिफाइड डरावना, डरावने तरीके से बिल्कुल स्क्रीम करते हुए, चिल्लाते हुए, चीखते हुए वहां से फ्लेड निकल जाता है, भाग जाता है। Ink trickle down to the bottom of the household. Ink यानी कि वो किटन, वो बिल्ली का बच्चा, ट्रिकल्ड यानी कि एस्केप कर जाना, भाग जाना, दबे पांव भाग जाना, down to the bottom of the household. अब हाउस के सबसे नीचे किसी कोने में जाके छुप जाता है। And the little mouse Blink, वो छोटा सा चूहा ब्लिंक क्या करता है, स्ट्रेटेजिकली यानी कि प्लान के साथ माउस होल्डेड, प्लान के मुताबिक अपना वो माउस होल्ड में घुस जाता है, वो चूहे के बिल में घुस जाता है यार, टॉम एंड जेरी वाले बिल में घुस जाता है जाकर। बट अप जम्प्ड custard, अब ये सब तो घुस चुके हैं, बट वो जो dragon था वो क्या किया, बट अप जम्प्ड custard, अब वो custard dragon जंप कर जाता है ऊपर, snorting like an engine. Snort मतलब होता है साउंड निकालना, इंजन की तरह साउंड निकालता है वो बिल्कुल। Clash his tail like irons, clash का मतलब लड़ा देना इधर उधर, इधर उधर अपनी टेल यानी कि पूंछ को लड़ा देता है आयरन की तरह in a dungeon. Clashed his tails like irons in a dungeon. Dungeon का मतलब होता है अंडरग्राउंड सेल, जहां पे अंडरग्राउंड किसी दुकान के नीचे जाओ तो अंडरग्राउंड सेल में सामान वामान रखते हैं ना, स्टोर रूम टाइप का, तो वहां पर जैसे शोर होता रहता है, आवाज होती रहती है लोहे की चीजों की, तो बिल्कुल वैसे ही अपनी वो टेल को लड़ा देता है इधर उधर। With a clatter and a clank and a jangling squirm. अब क्लैटर, क्लैंक, ये दोनों शब्द क्या हैं, ये आवाज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि क्लैटर, क्लैंक, इधर उधर आवाज हो रही थी, एंड अ जैंगलिंग स्क्विर्म, और जैंगल भी एक आवाज को रिप्रेजेंट किया जा रहा है, और स्क्विर्म का मतलब होता है ट्विस्ट, ट्विस्ट करना, अपनी बॉडी को ट्विस्ट करता है तो कैसी कैसी आवाज आती है, clatter, clank and jangling squirm. He went at the pirate like a robin at the worm. He went at the pirate, अब वो पायरेट के पास जाकर खड़ा हो जाता है, कैसे, like a robin at the worm, at a worm. Robin कौन है, एक बर्ड है जो वॉर्म यानी कि कीड़ों को तुरंत जाकर पकड़ लेती है, खा लेती है। तो बिल्कुल उसी तरह बिना डरे अब की बार हमारा custard dragon जाकर पायरेट के पास खड़ा हो जाता है। The pirate gaped at Belinda's dragon. अब बेलिंडास dragon का मतलब कि बेलिंडा का dragon, वो बच्ची के dragon की तरफ पायरेट गेप करता है, गेप मतलब स्टेयर, घूरता है। And gulped some grog from his pocket flagon. And gulped, gulped का मतलब ड्रिंक कर लेना, घूट करके पी लेना। सम ग्रॉग, ग्रॉग क्या होती है, एक ड्रिंक होती है स्पेशल। यार अब सबकी स्पेशल ड्रिंक होती है। जब हम क्लास एट्थ में थे तो हमारी स्पेशल ड्रिंक थी फ्रूटी, जब हम class 10th में आए तो हमारी स्पेशल ड्रिंक हो गई स्प्राइट या फिर कुछ लोग की रेड बुल। फिर जब हम क्लास ट्वेल्थ में जाएंगे तो जो भी होगी तुम्हारी ड्रिंक तुम कमेंट कर देना। खैर, गॉर्ग, ग्रॉग, ग्रॉग का मतलब होता है स्पेशल ड्रिंक जो कौन यूज करते हैं, पायरेट्स। तो वो and gulped some grog from his pocket, अपनी पॉकेट फ्लैगन जो वहां पर पॉकेट वो लोग लगाए होते हैं, इसमें ड्रिंक रखते हैं स्टैंड टाइप का, उसमें से निकालता है अपनी ड्रिंक को जिसका नाम ग्रॉग है, और गल्प करता है, पी जाता है। He fire two bullets hit. अब वो दो बुलेट यानी कि दो गोलियां चला देता है, बट अच्छा हुआ हमारे dragon को वो लगती नहीं है। एंड custard गॉबल्ड हिम। अब custard क्या करता है, वो dragon क्या करता है बदले में, गॉबल्ड हिम। गॉबल का मतलब स्वेलो कर जाना, निगल जाना, यानी कि खा जाना। तो वो custard dragon पूरा का पूरा वो पायरेट को ही खा जाता है। गॉबल्ड हिम एवरी बिट। आगे लिखा है बेलिंडा एम्ब्रेस्ड हिम। अब देखो ये हो गया है तो सिचुएशन वहां से निकल चुके हैं वो लोग डरावनी सिचुएशन से, तो वापस आते हैं सबके सब। और बेलिंडा एम्ब्रेस्ड हिम, एम्ब्रेस का मतलब हक कर लेना, पकड़ लेना। मस्टर्ड लिक्ड हिम, मस्टर्ड उसे लिक करता है। अब मस्टर्ड कौन है, एक कुत्ता है, तो वो अपना प्यार कैसे दिखाएगा, चाट के ही दिखाएगा। Licked, licked him. No one mourned for his pirate victim. Mourn का मतलब सैड। अब कोई भी सैड नहीं होता है उसकी सिचुएशन पे, पायरेट विक्टिम यानी कि वो जो विक्टिम बन जाता है पायरेट के आने पे, सबसे तो वही फंस जाता है, बाकी सबके सब भाग जाते हैं। तो कोई यहाँ पे सैड नहीं होता है, बल्कि यहाँ पे वो सब भूल भाल के अब वो मर गया ना, वो खा गया ना उसे, तब सब खुश थे। Ink and Blink in glee did gyrate. Ink and Blink, Ink कौन था, वो किटन, वो बिल्ली, और ब्लिंक, ब्लिंक वो चूहा। इन ग्ली, ग्ली मतलब हैप्पीनेस में, did gyrate, gyrate का मतलब सर्कल्स में मूव, घूमने लग जाते हैं। बिल्कुल कार्टून इमेजिन करो यार, किसी के अगल बगल सर्कल्स में घूमने लग जाते हैं। But presently up spoke little dog Mustard, I had been twice as brave if I hadn't been flustered. अब वो प्रेजेंटली अप स्पोक, अब तुरंत ही अप स्पोक यानी कि उठ के बोलता है वो लिटिल डॉग मस्टर्ड, क्या बोलता है, I had been twice as brave if I have hadn't been flustered. अगर मैं फ्लस्टर ना करता तो मैं तुमसे दो गुना बहादुर रहता। फ्लस्टर का मतलब कंफ्यूज, कहता है मैं बस कंफ्यूज हो गया कि कौन आया कौन आया और मैं भाग गया, वरना तो मैं तुमसे दो गुना बहादुर था। एंड अप स्पोक इंक, अब स्पोक इंक भी, अब इंक जो रहता है वो किटन, वो भी बोलता है। एंड अप स्पोक ब्लिंक, और ब्लिंक भी बोलता है। क्या बोलते हैं ये लोग, we had have been three times as brave we think, कि हम सोचते हैं हम तो तीन गुना बहादुर होते। और custard हमारा भोला भाला या फिर समझ लो स्मार्ट, जो बहस नहीं करना चाहता, उनसे बोलता है I quite agree, मैं अग्री करता हूं तुम्हारी बात से, that everybody is braver than me. लगता है custard चालाक है, इनसे बहस नहीं करना चाहता और बोल देता है कि हाँ मैं अग्री करता हूं कि तुम सबके सब मुझसे ज्यादा बहादुर हो। Then again वही स्टैंजा है कि Belinda still lived in her little white house with her little black kitten and her little grey mouse and her little yellow dog and her little red wagon and her realio trulio, realio trulio little pet dragon. कि बेलिंडा स्टिल लिव्स, बेलिंडा आज भी अपने उसी वाइट घर में छोटे से रहती है अपने सारे मेंबर्स के साथ। और आगे वही स्टैंजा रिपीट है जो पहले रिपीट हुआ था, Belinda is as brave as barrel full of beer, कि बेलिंडा ब्रेव है, इंक एंड ब्लिंक लॉयंस को चेस कर लेते हैं, मस्टर्ड तो इतना ब्रेव है जैसे कि गुस्से में एक टाइगर हो, as a tiger in a rage.
But custard keeps crying, custard आज भी रोता रहता है। ऐसा किसने लिखा है, किसका ऐसा मानना है? हमारे राइटर जिसका नाम है ओसडिन नाश। आओ देख लेते हैं इसके सारे इंपॉर्टेंट literary devices, poetic devices. सबसे पहले मैंने तुम्हें सिखाया ढूंढने के लिए क्या करना है, देखना है क्या कहीं पे कोई लेटर्स रिपीट हो रहे हैं। तो देखो पहले स्टैंजा में कोई सेम लेटर रिपीट हो रहा हो, नहीं। फिर देखो क्या कोई वर्ड रिपीट हो रहा है, हाँ देखो पहले स्टैंजा में बार बार लिटिल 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 लिटिल, ये देखो बीच की दो लाइंस में कितने बार रिपीट हुआ है लिटिल लिटिल। तो यहाँ पर लिटिल रिपीट हुआ एक वर्ड बार बार, तो इसका मतलब कौन सा poetic डिवाइस? रेपिटेशन, रेपिटेशन बोलेंगे। एंड then क्या कोई और भी poetic डिवाइस है स्टैंजा में? देखो पहले लाइन में, दूसरे, तीसरे, फोर्थ लाइन में देखो, and a realio trulio little pet dragon, pet dragon. क्या dragon का भी पेट होता है? बिल्कुल अपोजिट चीज हुई ना ये। और जहां पर भी अपोजिट चीजें होती हैं, अपोजिट वर्ड होते हैं बगल बगल, उसे क्या बोलते हैं? ऑक्सीमोरन। ऑक्सीमोरन याद कर लो, लिख लो अपने बुक में। एंड दो लाइन जहां पर सेम वर्ड से स्टार्ट हो रही हो उसे क्या बोलते हैं? एनाफोरा। यहां पर देखो एंड एंड दोनों लाइन सेम वर्ड से स्टार्ट हुई है तो यहाँ पे होगा एनाफोरा। और अगर आगे भी सेम लाइन से कोई भी दो लाइन सेम वर्ड से स्टार्ट हो तो वहां पर भी होगा एनाफोरा। देन अगले स्टैंजा में यहाँ पे लिखा है वॉज शार्प एज मस्टर्ड। अब मैंने तो बता रखा है यार पहले वीडियोस में कि कहीं पर अगर कंपैरिजन हो रहा हो तो दो तरीके से होता है। एक कंपैरिजन अगर एज, लाइक ये सब वर्ड लगा के अगर कंपैरिजन करें तो उसे बोलते हैं सिमिली। स्माइल नहीं, simile, S I M I L E. तो यहाँ पर क्या है, एस लगा है तो इसलिए सिमिली होगा। अगर एस या लाइक ऐसे वर्ड्स ना लगे होते तो वहां पर मेटाफर होता। जैसे कि नेक्स्ट स्टैंजा में देखो, mouth like a fire place, तो लाइक लगा है, माउथ का कंपैरिजन फायर प्लेस से, तो ये सिमिली है। But chimney for a nose, nose का कंपैरिजन चिमनी से है, बट यहाँ पर एज या लाइक ऐसा कोई वर्ड नहीं है, इसलिए यहाँ पर मेटाफर होगा। देन आगे नेक्स्ट स्टैंजा में देखो, वही पहला ट्रिक ढूंढना है कि क्या कोई लेटर रिपीट हो रहा है, तो Belinda, brave, barrel, bears, B B B B B B, खैर काफी बी बी रिपीट हो रहे हैं, तो यहां पर क्या होगा, एलिटरेशन। देन नेक्स्ट उसी में है as brave as tiger in a rage, तो फिर कंपैरिजन और एस वर्ड का यूज किया गया है, एस वर्ड का यूज किया गया है, तो इसलिए simile, S I M I L E. Then next, ink blink and mustard they rudely called him Percival. अब देखो कॉल्ड हिम, तो dragon को हिम यानी कि एक ह्यूमन का दर्जा दिया गया है, इसलिए यहां पर होगा पर्सोनिफिकेशन। जैसे hindi विंदी में भी यार जब पेड़ों को, पौधों को, जानवरों को कैसे कंपेयर करते थे, ह्यूमंस की तरह ट्रीट करते थे, तो उन्हें क्या बोलते थे हम, पर्सोनिफिकेशन, मानवीकरण अलंकार, वही चीज है। आगे जहां पर भी कोई साउंड का यूज हो, जैसे कि नेक्स्ट आंसर में क्या क्या साउंड है, वीक, फिर उसके बाद यहां पर है स्नॉर्टिंग, तो ये सारे साउंड को क्या हम बोलेंगे? एनोमेटोपी। इसकी स्पेलिंग याद कर लो, ये poetic डिवाइस होगा कहीं पर भी अगर साउंड की, बोलने की आवाज कहीं पर अगर लिखी हो तो। देन नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा अगले स्टेंजा में, but as jump custard snorting like a engine. Like यहाँ पे यूज हुआ है तो सिमिली, अब ये तुम समझ जाना, लाइक से अगर कंपेयर किया जाए तो वहां पर सिमिली, और लाइक या एज ना यूज हो तो मेटाफर। और फिर मतलब फिर खत्म हुए सारे के सारे इंपॉर्टेंट poetic devices और स्वाहा हो गया है ये पोएम। डिस्क्रिप्शन में जाकर ले लो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पीडीएफ, देख लेना वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। नोटिफिकेशन वाली घंटी को छेड़ दो जल्दी से कि कुछ तुमसे ना मिस हो। और फिर क्या, अरे जाना, जा पढ़ ले।